दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Gazab Samachar में। दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या aly goni और Jasmin bhasin पर Captaincy Task में भरोसा किया जा सकता है या फिर नहीं? आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर अपनी राय ज़रूर दें। दरअसल हम आपको बता दें कि यहाँ पहले कैप्टनसी के Round में nikki tamboli हो चुकी हैं बाहर, और nikki tamboli के बाहर होने का कारण है aly goni, जिनका कहना है कि उनसे गलती हो गई, उन्होंने जानबूझकर ऐसा नहीं किया है। दरअसल हम आपको बता दें कि टास्क शुरू होने से पहले यहाँ aly goni ने कहा था कि nikki tamboli को रेड कलर खाना है अगर वो उन्हें बुलाएं तो, और इस पर कि nikki tamboli ने हूबहू किया भी है। दरअसल हम आपको बता दें कि यहाँ Jasmin bhasin ने आकर कहा था कि aly goni का कहना है कि अगर Nikki, अभिनव और रुबीना को अली बुलाए तो उसे रेड कलर खाना है, जबकि aly goni का कहना है कि मैंने ऐसा नहीं कहा था, मैंने ग्रीन कलर के लिए कहा था, यह कलर की मिस्टेक हो गई है, उस वजह से nikki tamboli जो है बाहर हो गई है। जी हम आपको बता दें कि जब aly goni ने nikki tamboli को बुलाया था तो nikki tamboli ने हूबहू किया, उन्होंने रेड कलर का बॉल खाया और अब वो हो चुकी हैं गेम से बाहर, जिस पर कि nikki tamboli जो है काफ़ी नाराज़ दिख रही है। उस पर उनका कहना है कि मैंने तुम पर आखिर भरोसा किया ही क्यों और तुम जो है सबसे बड़े धोखेबाज हो। उसी का नतीजा यहाँ देखने को मिल रहा है कि Jasmin bhasin और nikki tamboli इन दोनों के बीच में घमासान हो रहा है। जी हम आपको बता दें कि nikki tamboli का कहना है कि तुम सबसे बड़े धोखेबाज हो, तुम पर मैं कभी भरोसा करूंगी ही नहीं। दोस्तों इस पर आपकी क्या है राय, आपके क्या है विचार, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर अपनी राय ज़रूर दें। दोस्तों अगर आप मानते हैं कि aly goni ने जानबूझकर nikki tamboli को कैप्टनसी की रेस से बाहर किया है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर अपनी राय दें, और अगर आप मानते हैं कि ऐसा नहीं है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें।